दोस्तों अपसे आपको जो है अपकमिक स्मार्टफोन के साथ अपकमिंग टाबलेट, टीवी, अप्लाइंसेस, गैजट से रिलेटेट निउस भी जो है इस चैनल पर मिला करेंगे जिसमें सबसे पहले में बात खोरो अपकमिंग टाबलेट की तो दोस्तों Realme की तरफ से न्यूजिकल किया रही कि उनका जो पहला टाबलेट है जल्दी लॉंज किया जाएगा जिसमें इस टाब से रिलेटेट कुछ डीटेल्स गीग बेंच के वेबसाइट पे लिगड हुए है इमेज में आप देख सकते हैं टाबलेट का मॉडल नमर दिखाई दे रहा है जो कि है Realme RMP 2102 जो की 28 अगस्ट को अपडेडेट हुआ है इस टाब में जो प्रोसेसर दिखाई दे रहा है वो है Octa-Core प्रोसेसर जिसमें 6-core है 1.8 GHz बागी के 2-core है 2 GHz यह प्रोसेसर जो है वो है Mediatek का Helio G80 का चिपसेट जो कि 12 nm Finfit Technology पे बना हुआ प्रोसेसर है इस टाब में आपको Android E-Level Operating System मिलेगा अगर Expected Specifications की बात की जाए तो यह टाब दो Color Variant में मिलेगा जो कि Gray और Gold Color Variant में होगा जिसमें आपको 10.4 इंच का Bezel-less Display मिल सकता है Tab 4 GB और 6 GB RAM Variant में आएगा आपको इसमें 8 Megapixel का क्यामरा मिलेगा तो 7,100 एमेज की बड़ी बैटरी भी इस टाब में आपको देखने मिलेगी दोस्तो रूमर्स है कि Realme Pad जो है September के मन्थ में लांच किया जाएगा जिसका expected price जो है 10 से लेकर 15,000 रुपे के price range में हो सकता है दोस्तो laptop making company Acer की company जल्दी अपने TVs को जो इंडिया में लांच करेगी जिसमें इसका जो teaser है वो company ने Amazon इंडिया के website पे भी पोस्ट किया है जिसमें जो है company budget price से लेकर high end price range तक के smart TV को लांच करेगी जिसमें आपको 32 इंच, 43, 50, 55 और 70 इंच के 4K smart TV लांच होते हुए देखने मिलेंगे expected price की बात की जाए तो ये सभी smart TV आपको 20 से लेकर 70,000 रुपे के price range में लांच होते हुए देखने मिलेंगे दोस्तो बोट की company जल्दी अपने नए TWS earbuds boat eardopes 452 को लांच करेगी जिसका teaser company ने amazon के website पे post किया है इस earbuds में आपको 10 minute के charge पे total 60 minute का music playback time मिलेगा तो total आपको इसमें 20 और का music playback time मिलने वाला है music के अमाबले में जो है earbuds काफी अच्छा होने वाला है साथ ही आपको इसमें IPX4 water resistant feature भी मिलेगा तो दोस्तो आज का informational वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को like, share, comment करना ना भूले और ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे channel EDTEC को subscribe भी कर सकते है Thank you for the watching friends